नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से अपने ही यूट्यूब चैनल Filmstaan Express में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे 1971 में आई वो 20 फिल्मों की जो टॉप 20 में रही थी ग्रॉस के हिसाब से। हम बात करेंगे कि 20वें नंबर पर कौन सी फिल्म थी और पहले नंबर पर किसने बाजी मारी थी। दोस्तों, हम बात करेंगे फिल्म के एस्टिमेटेड बजट के बारे में, ग्रॉस कलेक्शन के बारे में और वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में, और जानेंगे कि कौन सी फिल्म हिट रही थी और कौन सी फिल्म फ्लॉप रही थी। वीडियो में एंड तक बने रहना। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे बेनती है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें और बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें ताकि ऐसे ही वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, काउंटडाउन शुरू करते हैं। दोस्तों, 20वें नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था Aap aye bahaar ayee। यह फिल्म 5 जुलाई 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक कॉमेडी फिल्म थी जिसे मोहन कुमार ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में राजेंद्र कुमार, साधना शिवदासानी, राजेंद्र नाथ और प्रेम ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का एस्टिमेटेड बजट पैंसठ लाख का था और इस फिल्म की नेट कलेक्शन 70 लाख की थी, जबकि ग्रॉस कलेक्शन 1.50 करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म फ्लॉप रही थी। दोस्तों, 19वें नंबर पर रहने वाली फिल्म का नाम था Ek nari ek brahmachari। यह फिल्म 15 सितंबर 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक कॉमेडी फिल्म थी। इस फिल्म को के प्रत्यागात्मा ने डायरेक्ट किया था और इस फिल्म में जितेंद्र, मुमताज़, शत्रुघ्न सिन्हा और अरुणा ईरानी ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट 75 लाख का रखा गया था और इस फिल्म की नेट कलेक्शन 75 लाख और ग्रॉस कलेक्शन 1.50 करोड़ की थी। यह फिल्म बिलो एवरेज साबित हुई थी। दोस्तों, 18वें नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था Guddi। यह फिल्म 24 सितंबर 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को ऋषिकेश मुखर्जी ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में धर्मेंद्र, जया बच्चन, उत्पल दत्त और ए के हंगल ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। फिल्म का बजट 55 लाख का रखा गया था। इस फिल्म की नेट कलेक्शन 78 लाख की थी, जबकि ग्रॉस कलेक्शन 1.56 करोड़ की थी और बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म अबव एवरेज रही थी। दोस्तों, 17वें नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था Paras। यह फिल्म 8 अक्टूबर 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक ड्रामा फिल्म थी जिसे सी पी दीक्षित ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में संजीव कुमार, राखी गुलजार, महमूद और फरीदा जलाल ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट 70 लाख का रखा गया था और इस फिल्म की नेट कलेक्शन 80 लाख की थी और जबकि ग्रॉस कलेक्शन 1.60 करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म एवरेज साबित हुई थी।
दोस्तों, सोलहवें नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था Mai sundar hun। यह फिल्म 23 अप्रैल 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह फिल्म ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को कृष्णन पंजू ने डायरेक्ट किया था और इस फिल्म में महमूद, लीना चंदावरकर, विश्वजीत चटर्जी और सुलोचना लटकर ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट 50 लाख का था और इस फिल्म की नेट कलेक्शन बयासी लाख की थी और ग्रॉस कलेक्शन एक पॉइंट चौंसठ करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म सेमी हिट साबित हुई थी। दोस्तों, पंद्रहवें नंबर पर थी फिल्म Mere apne। यह फिल्म 10 सितंबर 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को गुलजार ने डायरेक्ट किया था और इस फिल्म में विनोद खन्ना, मीना कुमारी, शत्रुघ्न सिन्हा और डैनी ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट 60 लाख का था। इस फिल्म की नेट कलेक्शन 85 लाख की थी और ग्रॉस कलेक्शन 1.70 करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म अबव एवरेज साबित हुई थी। दोस्तों, चौदहवें नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था Mehboob ki mehndi। यह फिल्म 30 जनवरी 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह फिल्म रोमांटिक ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को एच एस रावेल ने डायरेक्ट किया था और इस फिल्म में राजेश खन्ना, लीना चंदावरकर, प्रदीप कुमार और इफ्तिखार ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट पचानवे लाख का था और इस फिल्म की नेट कलेक्शन 90 लाख की थी और जबकि ग्रॉस कलेक्शन एक पॉइंट अस्सी करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म फ्लॉप साबित हुई थी। दोस्तों, तेरहवें नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था Rakhwala। यह फिल्म 5 मई 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी। इस फिल्म को अदुर्थी सुब्बाराव ने डायरेक्ट किया था और इस फिल्म में धर्मेंद्र, विनोद खन्ना, लीना चंदावरकर और मदन पुरी ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट 80 लाख का रखा गया था और इस फिल्म की नेट कलेक्शन 95 लाख की थी और ग्रॉस कलेक्शन एक पॉइंट नब्बे करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म एवरेज साबित हुई थी। दोस्तों, बारहवें नंबर पर थी फिल्म Anand। यह फिल्म 12 मार्च 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को हृषिकेश मुखर्जी ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में राजेश खन्ना, अमिताभ बच्चन, सुमित्रा सन्याल और ललिता पवार ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट 55 लाख का रखा गया था और इस फिल्म की नेट कलेक्शन अट्ठानवे लाख की थी, जबकि ग्रॉस कलेक्शन एक पॉइंट छियानवे करोड़ की। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म सेमी हिट साबित हुई थी। दोस्तों, ग्यारहवें नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था Balidan। यह फिल्म 10 सितंबर 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह फिल्म एक ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को रवि टंडन ने डायरेक्ट किया था और इस फिल्म में मनोज कुमार, सायरा बानो, देव कुमार और अनवर हुसैन ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। फिल्म का बजट 90 लाख का था। इस फिल्म की नेट कलेक्शन 1 करोड़ की और ग्रॉस कलेक्शन 2 करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म एवरेज साबित हुई थी।
दोस्तों, दसवें नंबर पर थी फिल्म नया ज़माना। यह फिल्म 7 मई 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को प्रमोद चक्रवर्ती ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में धर्मेंद्र, हेमा मालिनी, अशोक कुमार और महमूद ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। फिल्म का बजट 60 लाख का रखा गया था। इस फिल्म की नेट कलेक्शन 1.5 करोड़ की थी और ग्रॉस कलेक्शन 2.10 करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म सेमी हिट साबित हुई थी। दोस्तों, नौवें नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था कल आज और कल। यह फिल्म 17 दिसंबर 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को रणधीर कपूर ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में पृथ्वीराज कपूर, राज कपूर, रणधीर कपूर और बबीता कपूर ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट पैंसठ लाख का रखा गया था और इस फिल्म की नेट कलेक्शन एक पॉइंट दस करोड़ की थी, जबकि ग्रॉस कलेक्शन दो पॉइंट बीस करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म सेमी हिट साबित हुई थी। दोस्तों, आठवें नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था मेला। यह फिल्म 30 जून 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म में संजय खान, फिरोज खान, मुमताज़ और राजेंद्र नाथ ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म को प्रकाश मेहरा ने डायरेक्ट किया था। फिल्म का बजट 70 लाख का रखा गया था। इस फिल्म की नेट कलेक्शन एक पॉइंट बीस करोड़ की थी और ग्रॉस कलेक्शन दो पॉइंट चालीस करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म सेमी हिट साबित हुई थी। दोस्तों, सातवें नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था शर्मीली। यह फिल्म 14 मई 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को समीर गांगुली ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में शशि कपूर, राखी गुलजार, नाजिर हुसैन और नरेंद्र नाथ ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट पचहत्तर लाख का रखा गया था और इस फिल्म की नेट कलेक्शन एक पॉइंट तीस करोड़ की थी और ग्रॉस कलेक्शन दो पॉइंट साठ करोड़ की। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म सेमी हिट साबित हुई थी। दोस्तों, छठवें नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था कारवां। यह फिल्म 5 नवंबर 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह film thriller crime drama film थी। इस फिल्म में जितेंद्र, आशा पारेख, महमूद जूनियर और हेलन ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म को नासिर हुसैन ने डायरेक्ट किया था। फिल्म का बजट 90 लाख का रखा गया था। इस फिल्म की नेट कलेक्शन एक पॉइंट अस्सी करोड़ की थी, जबकि ग्रॉस कलेक्शन तीन पॉइंट साठ करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म हिट साबित हुई थी। दोस्तों, पाँचवें नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था कटी पतंग। यह फिल्म 29 जनवरी 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को शक्ति समंथा ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में राजेश खन्ना, आशा पारेख, प्रेम चोपड़ा और बिंदु ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट पचानवे लाख का रखा गया था। इस फिल्म की नेट कलेक्शन एक पॉइंट नब्बे करोड़ की थी और ग्रॉस कलेक्शन तीन पॉइंट अस्सी करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म हिट साबित हुई थी। दोस्तों, चौथे नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था अंदाज। यह फिल्म 30 अप्रैल 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को रमेश सिप्पी ने डायरेक्ट किया था और इस फिल्म में राजेश खन्ना, हेमा मालिनी, शम्मी कपूर और सिमी गरेवाल ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट एक करोड़ का रखा गया था। इस फिल्म की नेट कलेक्शन दो करोड़ की थी और ग्रॉस कलेक्शन चार करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म हिट साबित हुई थी।
दोस्तों, तीसरे नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था मर्यादा। यह फिल्म 28 मई 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक रोमांटिक फिल्म थी। इस फिल्म को अरविंद सेन ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में राजेश खन्ना, माला सिन्हा, राजकुमार और प्राण ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट 1.10 करोड़ का रखा गया था। इस फिल्म की नेट कलेक्शन 2.25 करोड़ की थी और ग्रॉस कलेक्शन 4.50 करोड़ की। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म हिट साबित हुई थी। दोस्तों, इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था मेरा गांव मेरा देश। यह फिल्म 25 जून 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को राज खोसला ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में धर्मेंद्र, आशा पारेख, विनोद खन्ना और लक्ष्मी शैया ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट 1.30 करोड़ का रखा गया था और इस फिल्म की नेट कलेक्शन 3 करोड़ की थी, ग्रॉस कलेक्शन 6 करोड़ की थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म सुपरहिट साबित हुई थी। दोस्तों, पहले नंबर पर आने वाली फिल्म का नाम था हाथी मेरा साथी। यह फिल्म 1 मई 1971 को रिलीज़ हुई थी। यह एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को एम ए थुरुमुगम ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में राजेश खन्ना, तनुजा, डेविड और मदनपुरी ने मुख्य भूमिका में अभिनय किया था। इस फिल्म का बजट 1.50 करोड़ का रखा गया था और इस फिल्म की नेट कलेक्शन 3.50 करोड़ की थी, जबकि ग्रॉस कलेक्शन 7 करोड़ की थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये काउंटडाउन अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। तो दोस्तों, मिलते हैं ऐसे ही किसी और मज़ेदार वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।